ये रेवडी कल्चर देश के विकात के लिए बहुत गातक है फ्री रेवडी फ्री रेवडी फ्री रेवडी अरे चिंता मत के जीए मोधी जी रेवडी क्या होती है अभी मैं बता रहा हूँ आप रेवडी आपने कैसे बाटी है ये मैं आपको बता रहा हूँ क्यों डरते हो आप केजरिवाल से क्यों डरते हो आप अर्विंद केजरिवाल अंतरास्टी मंच पे जाके दिली के सिक्षा के बारे में स्वास्त के बारे में बिजली के बारे में पानी के बारे में माताओं बहनों की फ्री बस की आत्रा के बारे में बताएंगे क्यों डर में आजकल एक ही प्रलाप कर रहे हैं, फ्री रेवडी, फ्री रेवडी, फ्री रेवडी, अरे चिंता मत के जिए मोधी जी, रेवडी क्या होती है अभी मैं बता रहा हूं आपको, रेवडी आपने कैसे बाटी है, ये मैं आपको बता रहा हूं, और ये रेवडी बाटी है आ आपने अपने मित्र अडानी जी को 72,000 करोड का लोन माफ करके आपने अपने मित्र अडानी जी को रेवडी बाटी है। उसके बाद आपने एक RTI के जरिये आपकी सरकार ने जानकारी दिये, मेरी जानकारी नहीं है। ये एक सक्स है उन्होंने सरकार से पूछा जिनका नाम है प्रफुल सार्दा जी प्रफुल सार्दा जी ने पूछा कि भई आपकी सरकार ने कितने लोगों का लोन माफ किया है तो भारत की सरकार ने बताया नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने बताया साथ फीगर सुनेंगे चौक जाएंगे 11 लाग करों रुपए का लोन माफ किया है 11 लाग करों रुपए का लोन माफ किया है देश को तबाह कर दिया दिवालिया कर दिया है बैंकों को खाली कर दिया तो अपने पूजी पती मित्र अडानी जैसे मित्रों को आप रेवडी बाट रहे हैं प्रदान मंत्री जी पूरा देश आपको देख रहा है 11 लाख करोर रुपए की रेवडी आपने बाट दी आपको नौजवानों को रोजगार देना होता है तो आप कहते हैं पैसा नहीं है महंगाई कम करनी होती है तो कहते हैं पैसा नहीं है पेट्रोल डीजल का दाम कम करना है तो कहते हैं पैसा नहीं है गैस के सिलंडर का दाम कम करना है तो कहते हैं पैसा नहीं है लेकिन अपने पूंजी पती मित्रों का 11 लाक करोड रुपए का लोन माफ कर दिया ये बैंकों में किस का पैसा जमा है करमचारी का है आम आदमी का है नौजवान का है किसान का है मजदूर का है माताओं बेहनों का है छोटे ब्यापारियों का है और वो पैसा निकाल निकाल के निकाल निकाल के अडानी जैसे चंद पूंजी पतीों को आप बांट रहे हैं और जब वो कर जा चुका नहीं पाते तो आप माफ कर देते हैं 11 लाक करों रुपए माफ कर दिया आपने ये है रेवडी जो आपने अपने पूंजी पती मित्रों को बांटा है और ये मैं नहीं कह रहा हूँ आपकी सरकार ने बताया बाद में मत कही है कर संजे सिंग ने आरोप लगाया था आपकी सरकार ने बताया RTI की जानकारी के जरीए बताया और मैं बताता हूँ रेवडी क्या है एक कंपनी है दी एच एफल ये कंपनी है दी एच एफल जिसने बैंकों से 34,000 करों रुपे का लून लिया वो फीगर बाद में और निकल के आया कुछ उसमें और बढ़ा है 42,000 करों रुपे का फीगर आया 17 बैंकों से पैसा लिया दी एच एफल ने 17 बैंकों से पैसा लिया 34,000 करों रुपे है बैंक को कंगाल कर दिया बैंक को खाली कर दिया दी एच एफल ने और बाद में जब उसकी परताल की गई कि भाई ये दी एच एफल कौन है ED ने इस पे कोई कारवाई क्यों नहीं की CBI ने इस पे कोई कारवाई क्यों नहीं की तो पता चला यह तो भाजपा वालों के दोस्त है 27 करोण रुपए चंदा दिया है भारती जंता पार्टी को देश की सबसे बड़ी पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी का दावा करने वाली अपने आपको दावा करने वाली भारती जंता पार्टी को DHFL ने 27 करोन रुपए का चंदा दिया है और उसके बदलेन में नरिंदर मोदी जी की सरकार ने 34,000 करोन रुपए बैंकों का लुटवा दिया इस कंपनी से का तो नरिंदर मोदी जी इसको कहते है रेवडी इसको कहते है लें देन इसको कहते है एक हाथ ले दूसरे हाथ दे एक हाथ से 27 करोन का चंदा लिया भाजपाईयों ने और दूसरे हाथ से का आप बैंकों को लुट डालो 34,000 करोन पर लुट लिया और रेवडी बताता हूँ अडानी इनको तो आपने देखा होगा किसी भी एरपोर्ट पे जाए पहले लिखार रहता था भारत सरकार का एरपोर्ट अब लिखार रहता है अडानी का एरपोर्ट लखनों में उतरिये अडानी का एरपोर्ट पिसले दिनों जैपूर गया अडानी का एरपोर्ट, जोदपूर गया अडानी का एरपोर्ट तो ये अडानी को एरपोर्ट दिया नरिंदर मोदी जी ने ओने पौने दामों में एरपोर्ट की महंगी जमीने दे डा ली सुनिये किसको रेवडी इस देश की जनता को पता चलना चाहिए किसको रेवडी माट रहे है मोदी जी तो जब सब जमीन मिल गई उनको तो अडानी न का भई जमीन दे दिया अब हम इसमें बनाएंगे कैसे इंफरस्ट्रक्टर कैसे हम बनाएंगे बोले चिंता मत करो हम लोन दिला रहे हम गारंटी लेंगे तुम्हारी बारा हजार करों रुपए बारा हजार करों रुपए का SBI से लोन दिला रहा SBI ने गारंटी लिए अगर यह नहीं चुकाएंगे हम चुकाएंगे हुजूर चिंता मत करना 12,000 करोड रुपए SBI की गारंटी पे लोन दिलाया ये हो रहा इस देश के अंदर और आगर ये बिड़ी बताता हूं मैं आज मैंने सर्दली बैठक में ये मुद्दा भी उठाया मैंने का भई इंडिया का कोईला राज्य सरकारों की बिजली कंपनी को जहां पर थर्मर पावर प्लांट है या केंदर सरकार के थर्मर प्लावर प्लांट जहां पर है इंडिया का कोईला उनको मिलता है 3000 रुपए प्रतितन 7 दिसंबर 2021 को मोदी जी की सरकार मीटिंग करती है राज्य सरकारों के साथ और कहती है आपको 10% कोईला विदेसों से खरीदना पड़ेगा तो जब वो विदेसों कह रहे थे मैंने उसी समय कहा था कि विदेसों का मतलब है अडानी से खरीदना पड़ेगा तो मेरे उपर कई लोग सवाल उठाए कि अभी तो खरीदा नहीं आप लोग तो तुरंट चिलाने लगते हैं तो वही बात सत्साबित हुई राज्य सरकारों से का कि 10% कोईला आपको जबरन खरीदना ही पड़ेगा नहीं खरीदोगे तो तुम्हारे यहाँ कोईला भेजना केंदर सरकार बंद कर देगी और आपको याद होगा कि दो महीने पहले हल्ला मचाय गया कोईले का संकट, कोईले का संकट, कोईले का संकट यह है कोईले का संकट पता कर लिजेगा आप सब बुद्ध जीवी पत्रकार है 32% कोईले का प्रोडक्शन हिंदुस्तान में बढ़ा है आप लोग भी पत्रकार हैं जान लिजे आपके जेप पर भी लूट होने वाली है दो रुपए योनिट बिजली के दाम बढ़ेंगे ये समझ लिजे आप भारत की कोल इंडिया कंपनी का प्रोड़क्शन 32% बढ़ा है ये आन रेकार्ड है कोल सेक्रेटरी ने बताया है इस बात की जानकारी दिये कोल इंडिया की वेबसाइट पर आप जाके चेक कर सकते हैं तो जब भारत का कोईले का उत्पादन 32% बढ़ा है तो आप अडानी से कोईला क्यों मंगा रहे हैं कोल इंडिया ने अभी टेंडर किया है जो टेंडर आडानी को मिला जो मेरा शक्त था वो सही साबित हुआ अडानी को मिला अडानी की विदेशों में कोईला की ख़दाने है इसको कहते हैं नरेंद्र मोदी जी रेवडी बाटना अपने मित्र को आपने 3000 टन कोईले की जगां 30,000 उपए टन भारत के राज्य सरकारों से दिलवाने की योजना बनवा दी इसको कहते हैं रेवडी और अर्विन्द केजरिवाल क्या करते हैं 300 unit बिजली free हर घर को अर्विन्द केजरिवाल क्या करते हैं फरिस्ते योजना पचास लाग का भी लाज हो तो दिली की सरकार उठाएगी बताईए ये रेवडी है क्या हमारी माताएं बेहने जो मजदूरी करती है जिनको 50 रुपए 100 रुपए रोज बस में खर्च करना पड़ता था केज रिवाल जी उनके लिए बस की यात्रा फ्री करते है वो आटो वाले की वो रिक्से वाले की बेटी जो काले जाने के लिए 100 रुपए खर्च करती थी उसके लिए बस की यात्रा फ्री करते हैं बताएए ये रेवडी है क्या मासूम बच्चों को अच्छी सिक्षा देते हैं 18 लाग बच्चों को अच्छी सिक्षा दे रहे ये रेवडी है क्या मुफ्त में दवाएं दे रहे इलाज करा रहे हैं पानी मुफ्त में दे रहे ये रेवडी है क्या ये आम इनसान की जरूरत है तो नरेंद्र मोदी जी अगर रेवडी से इतनी परिशानी है तो अपने सारे सांसदों को जो पांच हजार यूनिट बिजली मुफ्त मिलती है उसको बंद कराईए हर महीने पांच हजार यूनिट फिरी बिजली बड़े बड़े बंगले बड़ी बड़ी सूगना एं बड़ी बड़ी तंकां एं बड़ी गाणियां हवाई जहाज हेली काप्तर ये सब बंद कराईए जनता को बिजली फ्री दे दें केजरीवाल तो रिवडी है बच्चों को अच्छी सिक्षा दे दें तो रिवडी है माताओं बहनों के लिए बसकी यत्रा फ्री दे दें तो रिवडी है पानी मुफ्त दे दें दवा मुफ्त दे दें तो रिवडी है बुजर्गों को तीर्थ यात्रा करा दे तो रेवडी है और अपने पूझी पती मित्रों का आडानी जैसे मित्रों का 11 लाग करोंड रुपए नरेंद्र मोधी जी आप माफ कर देते हो वो क्या है बताईए वो क्या है हम पूछना चाहते हैं आपसे वो बताईए देश को कि क्या है DHFL से 27 करोर चंदा लेके 34,000 करोर रुपए देश का लुटवा देते हैं वो क्या है वो कहां की रेवडी है लखनाओ की रेवडी है कि इंदौर की रेवडी है कहां की रेवडी है वो कि गुजरात की रेवली है कहां से बाटते हैं आप